हलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का अपने योट्यूब चैनल जैकपूर पे तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास 8 का मौरल सेट हम लोग कर रहे हैं सोसल साइंस का जिसका हम लोग करने वाले हैं सेट 8 करने वाले हैं ठीक है यानि कि सेट 1 से लेकर के सेट 7 तक आपके चैनल पे अपलोड कर दिया गया यह आठमा सेट है ठीक है यहाँ पर जो आप देख रहे हैं सेट 3 यह 2020 का सेट 3 है हम लोग जो मौड़स सेट डिसकस कर रहे थे 2019 से कर रहे थे ठीक है तो इसका यह 7 नहीं यह 8 है इसके पहले भी 7 से आपका सोसल साइंस का यानि समाजिक विग्ञान का कुल सेवन सेट चैनल पे अपलोड है जिसे देखना आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है अगर आप एक्जाम देने जा रहे हैं दस मई के दिन तो याकिन जानिए आप लोगों को ये सेट देखना बिल्कुल ज़रू आप लोगों के लिए बनेगा वो आप तक नहीं पहुँचेगा ठीक है तो चलिए स्टार्ट करते हैं और साथी साथ वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा क्यूंकि इस वीडियो के लिए हमने 100 लाइक का टार्गेट रखा है जिसे पूरा करना आपका करतव है ठीक है हम आपके लिए इतना मेहनत करते हैं तो आप भी कम से कम एक लाइक और सब्सक्राइब करी सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं आप देखते हैं हमारा पहला सवाल हमारा पहला सवाल क्या है इस नंबर पर नहीं जाएगा नंबर जो अटपटा नंबर है नंबर को मत ठीक है पहला सवाल देखिए भारत का अंतिम वायस राय कौन था लॉड कौन वालिस लॉड मांट बेटन लॉड विलेजली विलियम बेंटिंग ठीक है तो आप देखिए यहां पर इसका पहला जो है पहले सवाल का जो आंसर होगा वो होगा ओप्सन नंबर दो लॉड मांट बेटन कौन होगा लॉड मांट बेटन ऐसा इसलिए क्यंकी भारत का जो अंतिम वायस राय था देखिये ये कौन था ये एक अंगरेज था अब इसको याद रखने का आपको ट्रिक बताते है ये कौन था एक अंग्रेज था और अंतिम अंग्रेज वो तब होता है जब जिसको हम लोग लाश्ट में भगाएंगे वही अंतिम होगा तो अंतिम अंग्रेज को हम लोगों ने इतना पीटा कि उसका बटन तूट गया उसका बटन तूट गया है ना इतना मार लगा उसे कि उसक अंग्रेज वायस रहा था अंतिम चिथा वो कौन था लॉड माउंट बेटन जिसको हम लोगों ने बटन तोड़कर भगाया ठीक है याद रखिएगा अगला है अगला सवाल है हमारा अगले सवाल में कह रहा है कि किसने संथाल विद्रो की अगवाई नहीं की थी यानि किसने संथाल विद्रो का जो है अगवाई नहीं किया था इसके बारे में बताना है अगवाई किसने नहीं किया था ये बताना है ठीक है क्वेश्चन नंबर है 82 और इसका आंसर आपका हो जाएगा बिर्सा मुंडा बिर्सा मुंडा ने जो है संथाल विद्रो की अगवाई नहीं किया था अगला सवाल है हमारा ज्हारखन के माइकल किंडो किस खेल से सम्मंदित है ये सवाल आपके बार-बार मॉडल सेट में रिपीट हो रहा है तो इसके मतलब है कि आपके क्लास में ये सवाल काफी important है तो इसको याद रखियेगा ठीक है तो ये जो सवाल है आपका 83 में जारखन के माइकल किंडो की स्खेल से सम्बंदित है तो ये हो जाएगा आपका होकी खेल से ये बार-बार आ रहा है ठीक है याद रखिएगा इसको अगला सवाल है हमारा सूरत बंदरगा भारत के किस तट पर इस्थित है तो सूरत बंदरगा जो है पस्चमी पर इस्थित है अगला सवाल है हमारा मसलिन क्या है ये भी सवाल काफी इंपोर्टेंट है बार-बार मॉडल सेट में देखा गया है किसी ने किसी मॉडल सेट में ये सवाल रिपीट हो रहा है ठीक है तो मसलिन क्या है आपको बताना है तो ये बारीक सूती कपड़ा है क्या अगला सवाल है हमारा पूर्टगाली भारत के किस अस्थान पर आये थे मदरास में आये थे सूरत में आये थे काली कट में आये थे या कलकत्ता में आये थे तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका option number 3 काली कट में आये थे कहां आये थे काली कट में आये थे पूर्टगाल ठ 1265 में या 1865 में तो East India Company को बंगाल की जो दिवानी मिली वो मिली थी आपकी 1765 में ठीक है अगला सवाल है हमारा इन में से कौन और नवी करनिय संसाधन का उधारन नहीं है इन में से कौन और नवी करनिय avec des birdas संसाधन का उधारन नहीं है नवी करने संसाधन का उधारन होता है ठीक है और इसको समझने के लिए हमने आपको बताया था कि नवी करने संसाधन वे होते हैं जिनका हम उपयोग बार बार कर सकते हैं और और नवी करने संसाधन ऐसे होते हैं जिनका उपयोग भविस्त में एक बार इस्तेमाल कर लेने पर दुबारा नहीं कर सकते हैं अगला सवाल है हमारा जल गरह किसे कहा जाता है ये भी सवाल आपके बार बार रिपीट हो रहा है तो आप लोग याद रखिएगा ये जो जल गरह है हमारी पिर्थिवी को कहा जाता है क्योंकि यहां पर टोटल जो है 71 यानि तीन कोना जो है जल पाया जाता है पिर्थवी के तीन कोना हिस्से पे क्या है जल है और एक कोने हिस्से पे हम लोग रहते हैं ठीक है अगला सवाल है हमारा निमलिखित में से किर्थिम रेशा का उधारन क्या है तो ये भी सवाल बार-बार रेपीट हो रहा है आप लोग 91 धातवी खनीच पाई जाती है धातवी खनीच जो है वो कहां पाई जाती है आपको बताना है तो इसका सही जवाब क्या होगा आगनिये एवं काहिंतरी चटान में या फिर परतदार चटान में या फिर अवसादी चटान में या फिर उपरोक्त में से सभी तो इसका सही जव आप क्या हो जाएगा इसका सही जवाब हो जाएगा आपका option नमबर एक आगनिये एवं काहिंतरी चटानों में अगला सवाल है हमारा निमलिखित में से कौन अस्थानिक संसाधन नहीं है आपके option है लोहा, अबरक, मैगनिच या फिर जल अस्थानिक संसाधन का मतलब आप बंगाल में रहेगा ठीक है रांची में पाए जा रहा है तो यह घजक करके धनबात नहीं चला जाएगा ठीक है तो वैसे संसाधन तो कौन नहीं है ये बताना है आप देखिए लोहा यह जगह से दुस्फर जगह नहीं भागेगा अबरक नहीं भागेगा मैगनिच नहीं दंड कहा जाता है किसी किसे उद्योग का मेरू दंड कहते हैं ठीक है आपके options हैं कोईला एलमुनियम तामबा या लोह इस बात तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका लोह इस पात किसे उद्योग का मेरू दंड कहते हैं मेरू दंड किसको बोलते है मेरू दंड जो हम लोहा खड़ा रखता है, लोहा क्या होता है, इस तरह से समझेगा, आपके लोहा काफी कठोर होता है, वो उसे खड़ा रखेगा, ठीक है, इस तरह से याद रखेगा, तो लोहा इस बात आपको याद आ जाएगा, option number 4, ठीक है, लोहा इस बात याद रखेंगे, अगला समाल है हमारा रेगूर मिर्दा किसे कहा जाता है लाल मिट्टी को काली मिट्टी को जरोल मिट्टी को या फिर लेटराइट मिट्टी को ठीक है रेगूर मिर्दा किसे कहते हैं रेगूर मिर्दा ठीक है तो इसे हम लोग कहते हैं काली मिट्टी को किसको कहेंगे काली मिट्टी को कहें के option number 2 ठीक है अगला सवाल है माना वरिकार दिवस हर वर्स की स्तिति को मनाते हैं दस दिसंबर को दस अक्टूबर को दस नवंबर को दस सितंबर को ये भी सवाल आपका बार बार रिपीट कर रहा है तो ये भी आपका इंपोर्टेंट रहेगा देख लिजिएगा दस दिसंब को ठीक है अगला सवाल है हमारा स्वक्ष भारत अभियान भारत सरकार दुआरा कब आरम किया गया था ये भी सवाल आपका बार बार रिपीट कर रहा है तो ये भी आपका VBI के डिगरी में आता है तो इसका सही जवाब आपको बताना है तो इसका सही जवाब हो जाएगा आ अक्टूबर 2014 को ठीक है अच्छा इसको याद कैसे रखेंगे इसको देखते के साथ आपको एक बहुत अच्छा सा ट्रिक याद आएगा देखिए 224 224 2002 अक्टूबर 2014 को याद रखने का ट्रिक देख लिजे 2 अक्टूबर है अक्टूबर को आप छोड़ दीजे, दो अक्टूबर 2014, चलिए इसको याद कराते हैं आपको किस तरह से, दो दो चार, ठीक है, यह आपका ट्रिक हो गिया, आप इससे option से छाट सकते हैं, उच नियाले में नियाईधिसों को कौन पदमुक्त करता है, इसका सहाई पदमुक्त अब यहाँ पर समझेगा, यह जाब नहीं दे रहा है, यह जाब से हटा रहा है, ठीक है, तो परधान मंतरी, उचितम नियाले या महाभ्योक Candi की परकरिया है राजजपाल, तो जो यह नियाईधिस होते हैं, उचितम नियाले के जो जजज होते हैं, उसको कोई भी नहीं अगला सवाल है हमारा भारत में कौन सी संस्था कानून बनाती है ठीक है आपके options है मंतरी परिशद ठीक है मंतरी परिशद लोकसभा राजसभा या संसथ तो देखिए कानून बनाने का जो अधिकार होता है वो संसथ के पास होता है ठीक है इसको आप बढ़ें से याद यह भी सवाल आपका बार-बार रिपीट हो रहा है तो यह भी काफी important होने वाला है आपके exam के लिए अगला सवाल है हमारा सौतंत्र भारत में पर्थम चुनाव कब कराए गये थे यह सवाल भी very very important के डिगरी में आता है बहुत बार रिपीट हुआ है अगर आप हमारे सभी वीडियोस को देख रहे होंगे तो आपको तो याद हो गया होगा ठीक है तो आपके options हैं 1950 में 1947 में 1952 में 1951 में तो बताइए आपको तो याद ही होगा तो इसका सही जवाब आपका हो जाएगा option number 3 option number 3 1952 में भारत में पर्थम चुनाव कराए गये थे अगला सवाल और आख आपको पताना है तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका option number 2 डॉक्टर बी आर अमबेटकर तो उमीद करते हैं कि आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक कर दीजेगा लाइक करने से कोई भी पैसा आपका नहीं लगन आने की तो एक लाइक कर दीजेगा चैनल पर सब्सक्राइब कर दीजेगा प्यारा सा कॉमेंट कर दीजेगा जिसका हमें आपके कॉमेंट का हमें बेसबरी से इंतजार रहता है तो एक प्यारा सा कॉमेंट करना बिल्कुल भी ना भूले एक कॉमेंट जरूर किया कीजिए तो चलिए मिलेंगे हम अपने अगले वीडियो में यदि आप हमारे WhatsApp ग्रूप के साथ टेलिग्राम ग्रूप के साथ जुड़ना चाते हैं या इसका PDF लेना चाते हैं तो इसका टेलिग्राम पे आपको उपलब्द कराया जाएगा तो आप लोग टेलिग्राम चैनल को जरूर से जरूर जोईन कर लिजिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो एक बार डिस्क्रिप्शन को जरूर चेक किया किजिए मिरेंगे अपने अगले वीडियो में थैंक यू